नमस्कार दोस्तों, आज फिर आपका स्वागत है Crown Immigration के यूट्यूब चैनल पर। तो आज की जो वीडियो है वो भी IMAT exam Italy MBBS से रिलेटेड रहेगी। इटली के नाम पर बहुत सारी प्रमोशंस होती हैं, फ्री स्टडी है इटली के इटली के अंदर, MBBS फ्री में है, लेकिन ऑन ग्राउंड प्रैक्टिकली मेरी जितनी वीडियोस देखेंगे वहाँ पर आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिल सकती है। अभी इटली में अगर आपने MBBS भी करनी है या इटली में स्टडी करने के लिए भी जाना है तो हमारी एक डेडिकेटेड प्लेलिस्ट है जिसके अंदर नंबर ऑफ वीडियोस है related to Italy, free study in Italy, scholarship कैसे ले सकते हैं, IMAT एग्जाम में कैसे रजिस्टर्ड हो सकते हैं, प्री एनरोलमेंट क्या है, डीओबी क्या है, सीमिया क्या है, everything explain in that videos. उस प्लेलिस्ट का लिंक भी मैंने अपने description बॉक्स में लगा दिया, वहां जाकर हमारी नंबर ऑफ वीडियोस देख सकते हैं, उसके बाद डिसीजन लेना है। इटली में अगर आपने ट्राई करनी है तो सिर्फ अपने माइंड में एक या दो परसेंट लेकर चलना है कि मैंने अभी अपना इटली का अप्लाई किया है, किसके लिए, MBBS के लिए, फ्री MBBS के लिए या IMAT एग्ज़ाम के लिए, या मैं इटली में वैसे पढ़ने के लिए भी जा रहा हूँ, क्योंकि रिजेक्शन रेट बहुत है, IMAT एग्ज़ाम नहीं क्लियर होता, इवन स्लॉट्स नहीं मिल पाते IMAT एग्ज़ाम्स के, जहाँ पर आपने अपेयर होना। इंडिया के अंदर एक ही सेंटर बनता है, बच्चों को आउटसाइड कंट्री में जाकर एग्ज़ाम देना पड़ता है। इवन उसको ब्रेक करने के बाद वीज़ा में there is a lot of struggles हैं, इवन फंड्स भी दिखाने पड़ते हैं चौंतीस पैंतीस लाख के, तो ऐसी बहुत सारे हर्डल्स हैं, बट बच्चे फिर भी ट्राई करते हैं। तो मैं उनको ट्राई करने से पहले फिर मैं बता दूं कि प्रिकॉशंस लेकर आए, साथ में सब्सटीट्यूशन जरूर लेना है। तो IMAT का जो न्यू अपडेशंस ये है एटीन्थ ऑफ सितंबर, अठारह सितंबर को ओपन होने जा रहे हैं और अठारह सितंबर से लेकर उन्नीस सितंबर तक ये पोर्टल ओपन रहेंगे जिन्होंने ये IMAT का एग्ज़ाम देना है। और डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज़ में इसके सेंटर्स बनते हैं, एग्जामिनेशन सेंटर्स, और इंडिया के अंदर एक ही सेंटर बनता है और बहुत सारा कंपटीशन रहता है अगर आपने ये अपना जो रजिस्ट्रेशन भी करवानी है। जितने भी बच्चे हमारे साथ रजिस्टर्ड हुए थे, हमने सब बच्चों की प्री एनरोलमेंट करवा दी हुई है, सब बच्चों की जिस जिस यूनिवर्सिटीज़ की उनकी चॉइस थी। थर्टी फर्स्ट ऑफ जुलाई उनकी लास्ट डेट थी। इवन कुछ बच्चों को कुछ यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन्स नहीं मिल पाया जब उन्होंने अपना प्री एनरोलमेंट के लिए डाला, उन्होंने उनकी एप्लीकेशन रिजेक्ट कर दी। उनकी प्री एनरोलमेंट उन यूनिवर्सिटी से कैंसिल करके हमने अनदर यूनिवर्सिटीज़ में भी डाली है और थर्टी फर्स्ट ऑफ जुलाई को सबके बच्चों के हमने प्री एनरोलमेंट करवा दिए हैं। कुछ बच्चे इंडिया के थे, कुछ बच्चे फॉरेन में भी हैं, अलग अलग लोकेशंस में बैठे हुए हैं, अलग अलग एरिया में बैठे हुए हैं। कुछ बच्चों का डीओवी का प्रोसेस डाला है, कुछ बच्चों का हमने सीमिया डायरेक्टली करवा कर दे दिया है, जिसको हम रिकॉग्नाइजेशन ऑफ डॉक्यूमेंट कहते हैं, जब वेरिफिकेशन ऑफ डॉक्यूमेंट है वो भी करवा कर दिए हैं। डिपेंड है आप कहाँ पर बैठे हुए हैं। इवन उन बच्चों के जितने भी बच्चे मेरे पास रजिस्टर्ड हैं उनमें से सिक्सटी सेवेंटी परसेंट बच्चों ने अनदर कंट्रीज़ के भी ऑप्शंस हमारे थ्रू रखे हुए हैं। उनके प्रोसेस में भी हमने उन बच्चों को डाला हुआ है कि इन केस यहाँ का एडमिशन नहीं आता तो आप अनदर कंट्रीज़ में चले जाएं ताकि आपका टाइम वेस्ट ना हो। कुछ बच्चे चाहते हैं कि हम अपना वेट करें।
IMAT के लिए मैं किसी भी बच्चे को रिकमेंड नहीं करता कि वो वेट करे। अगर आपने IMAT का एग्ज़ाम देना ही है तो आप इनसाइड यूरोप में पहुंच जाएं पहले, वहां जाकर IMAT का एग्ज़ाम दें। अगर आप MBBS में भी चले जाते हैं, कोई जनरल स्टडी में भी चले जाते हैं, तो वहाँ जाकर अगर IMAT का एग्ज़ाम देते हैं, वो ब्रेक हो जाता है, तो एक तो सबसे बड़ी जो हर्डल है आपके वीज़ा की वो ख़त्म है, क्योंकि आप ऑलरेडी इनसाइड यूरोप में हैं, और पैंतीस छत्तीस लाख की बैंक स्टेटमेंट दिखानी पड़ती है, उससे भी आपको बिग रिलीफ है। उसका सोल्यूशन मैं बताऊंगा कि आपको क्या दिखाना पड़ेगा, ठीक है जी। और तीसरा सबसे बड़ा बेनिफिट है कि स्लॉट्स इजीली मिल जाएंगे एग्ज़ाम में बैठने के लिए, क्योंकि एग्ज़ाम में अगर इंडिया में सेंटर नहीं मिलता तो यूएई में जाना पड़ता है, कोई सऊदी में जा रहा है, कोई अजरबैजान में, कोई तुर्की में एग्ज़ाम, कोई हांगकांग में एग्ज़ाम देने के लिए जा रहा है, जो नियर बाई इंडिया के कंट्रीज़ हैं। ऐसी ऐसी प्रॉब्लम से आप बच सकते हैं। मैं बार बार ये चीज़ें फैक्ट बताता हूँ। तो अभी एग्ज़ाम के बाद इन्होंने जो इनका एग्ज़ाम IMAT का, ये एग्ज़ाम होना कब है उसकी डेट अभी तक नहीं बताई है, लेकिन पोर्टल अठारह से लेकर छब उनतीस सितंबर तक ओपन रहेंगे। आपने रजिस्टर्ड करवाना है अपने आप को। जो बच्चे हमारे साथ रजिस्टर्ड हैं वो इमीडिएटली हमारे कंसर्न स्टाफ से डिस्कस कर लें अगर कोई भी प्रॉब्लम उनको आ रही है। इवन मेरी एक डेडिकेटेड वीडियो है कि आपने अपने आप को रजिस्टर्ड कैसे करना है। आप अपने लेवल पर भी अप्लाई करने की कोशिश करें जब इनका पोर्टल ओपन होता है एग्जामिनेशन सेंटर में बैठने के लिए, क्योंकि हमारे पास तीन चार स्टाफ ही हैं और एप्लीकेशन पचास रजिस्टर्ड करनी है। तो मैं बच्चों से भी सजेस्ट करता हूँ वो अपने लेवल पर भी रजिस्टर्ड करें अपने आप को इस एग्ज़ाम में। उसका एक मैंने वीडियो बनाई हुई है छोटी सी, वो मुझसे सेपरेटली ले सकते हैं, वो स्पेशली मैंने अपने क्लाइंट्स के लिए बनाई है, उन्होंने अपने आप को रजिस्टर्ड कैसे करना है, ठीक है। दूसरा क्या है, इसके बाद एग्जामिनेशन के बाद इनके जो रिजल्ट डिक्लेयर होने हैं, एग्जामिनेशन की डेट नहीं दी लेकिन इन्होंने रिजल्ट की डेट दी है। इन्होंने ये बताया कि हमने जो रिजल्ट है ट्वेंटी सिक्स ऑफ अक्टूबर को डिक्लेयर कर देंगे। ट्वेंटी नाइन्थ इनकी लास्ट डेट है अभी, ट्वेंटी नाइन्थ और, और ट्वेंटी सिक्स के बीच में कोई एग्जामिनेशन डेट भी फिक्स करेंगे, क्योंकि ट्वेंटी सिक्स अक्टूबर को उन्होंने बताया कि हम एग्ज़ाम की जो डेट रिजल्ट डिक्लेयर कर देंगे और कट ऑफ जो है थर्टी फर्स्ट ऑफ अक्टूबर को पोर्टल के ऊपर आ जाएंगे। आप वहां जाकर अपने कट ऑफ, अपना जो एग्ज़ाम दिया था उसकी भी इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। तो ऐसे है, ये मैंने इटली का बता दिया है। अगर आपने इटली में जाना है, इवन फ्री स्टडी किसी और भी स्ट्रीम में ऑलरेडी इनसाइड यूरोप में है, तो उनका मैं मोस्ट वेलकम करता हूँ। उनका प्रोसेस करवाना हमारे लिए काफ़ी ईजी है। इवन जिन बच्चों के इटली के वीज़े ऑलरेडी रिफ्यूज़ हो चुके हैं यहाँ पर स्टूडेंट वीज़ाज, वो अनदर कंट्रीज़ के ऑप्शंस ढूंढ रहे हैं, वो इमीडिएटली हमें कॉन्टैक्ट करें, मैं उनको बेटर से बेटर ऑप्शंस प्रोवाइड कर सकता हूँ। Crown Immigration के पास MBBS से रिलेटेड मोर देन ये लेकर 40-50 कंट्रीज़ हैं और यूरोप के अंदर मेरे पास 16-17 कंट्रीज़ हैं जहाँ पर हम MBBS बच्चों को प्रोवाइड करते हैं। अब ये अगेन डिपेंड आपके ऊपर है कि आपका बजट क्या है, आपके परसेंटेज क्या है, आपका मेन मेन मोटो क्या है फॉरेन में MBBS करने का। तो अब आप अपनी प्रोफाइल, अपना बजट शेयर करें, उसके बाद मैं आपको सजेस्ट कर सकता हूँ कि आपके लिए बेटर से बेटर क्या रह सकता है। तो लास्ट में मेरी यही रिक्वेस्ट है, अगर आपको जो मेरी वीडियो अच्छी लगी उसको लाइक एंड शेयर करना। Thank you.